हे गाइस तो आज हम लोग बनाने वाले हैं चटपटा चीज़ से भरा हुआ aaloo paratha और लास्ट में होगा एक ट्विस्ट तो वीडियो एंड तक देखिएगा। तो सबसे पहले एक छोटी सी रोटी बेल लेंगे हम लोग, उसके बाद उसे इस तरीके से कट कर लेंगे। कट करने के बाद इसके अंदर हम लोग डालेंगे stuffing cheese and the main ingredient is अचार। यहाँ पर मैंने लिया है आम का अचार, आप शेजवान चटनी भी ले सकते हैं। सॉस नहीं डालना है क्योंकि सॉस से हो जाएगी आपकी रोटी गीली, तो सॉस नहीं लेना है। यहाँ पर आप जो भी चटनी लगाना चाह रहे हैं आप लगा सकते हैं और इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है गाइस, बिलीव मी। अभी क्या करना है, उसके सारे एंड्स को अच्छी तरीके से चिपका चिपका कर कंसील कर देना है। अच्छी तरीके से गर्म होने के बाद ही आप उसके ऊपर रोटी डालिए। हीट होनी चाहिए मीडियम टू हाई। गाइस ये बहुत ही टेस्टी होता है, मेरे मुंह में अभी भी पानी आ रहा है। Just give it a try.